नमस्कार मित्रों, यांचा आवांतर यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सेर करें और बैल आइकन को दबाएं, आज हम आपके समक्ष उपस्थित हैं, एक नई कहानी को ल आचारे चुडा मनी मिस्र आखे बंद किये हुए लेटे थे, और उनके मुख पर एक तरह की एठन थी, जो मेरे लिए नितांत परिजित सी थी, क्योंकि क्रोध और पीड़ा के मिस्रन से वैसी एठन उनके मुख पर अक्सर आ जाया करती थी, वह कमरा उपनी मंजिल पर था और वह अपने कमरे में अकेले थे, उनका नौकर बुधाई मुझे उस कमरे में छोड़ कर बाहर चला गया। सरस्वती के पती स्री ज्यानेंद्रनात पाठक, इलाहाबाद में PWD के सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर थे, सावित्री के पती सरी जै नारायन तिवारी की सुल्तानपूर में आटे की और तेल की मिले थी, तथा सौदामिनी के पती संजीवन पांडे से नामे करनल थे और मेरट छावनी में नियुक्त थे. आचारे चूडा मनी रीडर बने थे और मैं लेक्चरर बना था, उनके अथक परिश्रम, अटूट निष्ठा तथा अडिक सयम का ही परिणाम था कि वे विश्व में भारतिये दर्शन के विशशग्य माने जाते थे, प्रकांड पांडित्य के ग्रंथों से लेकर बीए की पाठे पुस्तकों तक अनेक ग्रंथों की रचना उन्होंने की थी, ना जाने कितनी कमेटियों के वह सदस्य थे, हर एक विश्व विश्विद्याले उन्हें अपने यहां परिक्षक बना कर अपने को धन्य समस्ता था, साथ ही बड़े कटर किस्म के ब्रामन थे वे, और त घर की बनी हुई चाय तक उन्होंने कभी नहीं पी, महीनों उन्हें वारा नसी से बाहर रहना होता था, और तब वे सत्तू, दूद, फल, तथा अपने घर में बने हुई मट्रियों या लड़ों से हफ्तों काम चला लेते थे, वारा नसी के लंका महले में उन्होंने दुम कार कर दिया, गर्मी में दो बार और जाडों में एक बार नित्य गंगा असनान करके पूजा करना नियत सथा, जन्वरी का प्रथम सपता था उस दिन जब वह गंगा असनान करके लोटे, उन्हें कुछ ज्वर सा मालुम हुआ, उनकी पतनी जसोदा देवी अपनी परंपरा के अनुसार लखनव में अपने छोटे पुत्र के यहां थी, उनके नौकर बुधही के उपर उनकी देख भाल करने का पूरा भार था, दोपहर के समय जब उन्हें पसलियों में दर्द भी मालुम हुआ, उन्होंने वैदराज धनवंतरी शास्त्री को बुलाया, वैदराज ने नबज देखकर काढ़ा पिलाया, निदान था कि सर्दी लग गई है, ठीक हो जाएगी, दूसरे दिन जब बुखार और्थेज हुआ, तब उन्होंने डॉक्टर को बुलाया, डॉक्टर ने देखा कि उन्हें निमोनिया हो गया है, दोनों फेपड़े जकड़ गए हैं उसने दवा दी बिमारी के चौथे दिन आचारे चूडा मनी ने बुखाई को भेज कर मुझे बुलाया था, थोड़ी देर तक मैं उनकी चारपाई के सामने खड़ा रहा कि वे आँखे खोलें, फिर हार कर मुझे ही बोलना पड़ा गुरुदेव, आपका शेष जनारदन जोशी आपकी सेवा में उपस्थित है, मेरा इतना कहना था कि आचारे चूडा मनी ने अपनी आखें खोल दी, जनारदन मेरा अंत समय आ गया है, तुम मेरे सबसे अधिक निकटिस्थ निकटस्थ रहे हो, तो तुम्हें बुला भेजा। मैंने आचारे चूडा मनी की बिमारी के सम्मन में लाल मनी से सब कुछ नीचे ही सुन लिया था, जो दिवरिया से एक घंटा पहले ही आ गया था। आचारे चूडा मनी का तार पाकर, मेरी आखों में भी आसू आ गय, मैंने कहा गुरुदेव, यह संसार असार है और यह शर यही पढ़ा है लेकिन अभी मेरी अवस्था ही क्या है कुल मिलाकर 75 वर्स सोच रहा था सन्यासरम का भी कुछ रस लूँ लेकिन लगता है मिर्तिव सिर पर आ गई है मिर्तिव से बड़ा भै लगता है और जैसे वे बहत ठके हों उन्होंने आखे मूंद ली मैंने उन्हें धीरज बंधाया दिल छोटा मत कीजिये गुरुदेव बताईए मेरे लिए क्या आदेश है आचारे चूड़ा मनी ने फिर आखे खोली अरे हाँ मेरे तकीये के नीचे कुछ कागज रखे हैं उसमें मेरी वसियत है कल इसकी रजिश्ट्री यही घर पर करा चु का हूँ एक प्रति नयायाले में है दूसरी यह है तो इसे निकाल लो एक मात्र तुम मेरे सबसे अधिक निकटस्थ हो और इस दुनिया में एक मात्र तुम पर मेरा विश्वास रहा है मैंने उन सबों को कलहीतार करवा दिया है जिन्हें मेरे क्रिया कर में सम्मिलित होना है और मेरी वसियत के अनुसार कुछ मिलना है। इस वसियत के कार्यानवयन के लिए मैंने तुम्हें नियुक्त किया है। तो यह वसियत मैं तुम्हें सौपता हूँ, मेरा प्रणांत होते ही यह वसियत लागू हो जाएगी। गुरुदेव की असीम क्रिपा रही है मेरे उपर। यह कहकर मैंने आचारे के तकिये के नीचे से कागजों का पुलिंदा निकाला। इधर मैंने उन कागजों को उलटना अरंभ किया। उधर आचारे चुडा मनी के आखे उलटने लगी। मैंने ततकाल बुधाई और लाल मनी को बुला कर आचारे को भूमी पर उतारा। इधर मैंने उनके मुख में गंगा जल डाला। उधर आचारे के प्राण महा यात्रा पर निकल पड़े। बुधाई को उनके कमरे में छोड़ कर मैं लाल मनी के साथ नीचे वाले बड़े हा तो इसे पढ़ना आवश्यक है। अलमारी में अलग निकाल रखी है। यह सर्थ नहीं होती तो नीचे लिखी नामों की तालिका के अनुसार प्रात्मिक्ता के क्रम से यग्यो पवीत और सिखा धारन करने वाला ही मेरा अंतेष्ठी संसकार कर सकेगा। मैं पढ़ते पढ़ते रुक गया। लाल मनी की ओर देखकर मैंने पूछा क्यों चिरन जीवी लाल मनी तुम्हारी चोटी बोटी है की नहीं और यग्यो पवीत पहनते हो या नहीं। कुछ उल्जन के अभाव से उसने कहा चुटिया रख करके कहीं स्टेट बैंक की मैनेजरी होती है और जेनेव हर दूसरे तीसरे दिन मैला हो जाता है तो हमने पहनना ही छोड़ दिया। तब तो पचास हजार गए हाथ से तुम अन्तेष्ठी संसकार के योगे नहीं हो तुम्हारे बाद नील मनी का नंबर है। उसके भी न चोटी है न जेनेव है। यह जो तीसरे नंबर पर हमारा चचेरा भाई है जगतपती मिस्र राज जोतसी यह निहायत जूटा और आवारा है। ग्राहकों को फसाने के लिए इसकी एक बलिस्त की चोटी लहराती है और जूटी कस्मे खाने के लिए मोटा सा जेनेव पहने है। जगतपती मुझसे भी एक बार पांच रुपए एट ले गया था तो मैंने कुछ सोच कर कहा। लाल मनी हमारी सलाह मानो तो तुम किसी नाई की दुकान पर ततकाल मसीन से अपने बाल छटा लो तो चोथाई या आधी इंच की चोटी निकल ही आएगी और वहां से लोटते हुए एक जन्यों भी लेते आना। मेरी बात सुनते ही लाल मनी तीर की तरह बाहर निकला। लाल मनी के जाने के बाद मैंने वसीयत का दूसरा अनुचेत पढ़ा। मैं चूडा मनी मिस्र चाहता हूँ कि मेरे मिर्तिव की सूचना तार या टेलिफोन द्वारा मेरी पतनी जसोदा देवी, मेरे पुत्र लाल मन देने की कोई आवे सकता नहीं, इन समस्त कुटुम्ब वालों की प्रतिक्षा 12 घंटे से लेकर 24 घंटे तक की जाए, इसके बाद मनी करनी का घाट पर मेरे शरीर का दास अंसकार हो, मेरे दस्वे दीन समस्त सगे संबंधियों की उपस्थिती में मेरी वशियत का शेशांक पढ़ा जाए, अब मुझे आचारे चुडा मनी मिस्र की वसीयत में दिल्चस्पी आने लगी थी, लेकिन आचारे की आगया मुझे सिरोधारे करनी थी, इसलिए वसीयत को तह कर मैंने अपनी जेव के हवाले किया, आचारे प्रवर का भौतिक शरीर अगले 24 घंटों में ब जोटी धारन किये हुए नाई की दुकान से घर वापस आ गया, इस समय उसके कंधे पर एक मोटा सा जनेव भी लहरा रहा था, मैंने वसीयत का दूसरा अनुचेद उसे सुना कर आदेश दिया कि वसीयत में बताए, लोगों को तार या टेलिफोन से खबर कर दे, अपने आत्रा मनी करनी का घाट के लिए रवाना होगी, मैं सुबस साथ साधे साथ बजे पहुच जाओंगा, कितनी शानदार शवयात्रा थी आचारे चुडा मनी की, मैं तो दंग रह गया था, वारा नशी के सभी धर्माध्यक्ष और पंडित सम्मिलित थे उसमें, सर्मा शर्मो कुछ नेता भी आ गये थे, जगतपत्ती की आपत्तियों के बावजूद आचारे की कपाल क्रिया, उनके जेश्ट पुत्र लाल मनी ने की, अपनी चोटी और यग्यो पवीत के बल पर, दसवें के दीन जब घर सुद्ध हो गया, मैं आचारे की वसियत लेकर उनके घर पतनी निřजा मिस्र, नील मनी की पतनी मधूरिमा मिस्र, दोनों कहीं बाल बाब्ड, दोनों ही अंग्रेजी मिस्रित हिंदी में बात करने वाली, आचारे की पुत्रियां सरस्वती और सावित्री, भार्तियता की प्रतिमुर्ती लेकर सोदा मेनी अपनी भावीजों से 21 नि आचारे के भतीजे, जगतपती, मिस्र, स्रीपती मिस्र और लोगपती मिस्र, बुधाई सब लोगों के पान, पानी की विवस्था कर रहा था। नहीं थी, वह तो सब हो चुका था, अब मैं तीसरे अनुचेत पर आया, जो इस परकार था। में सुबह सनान करके, 11 ब्रामनों की रसोई बनवावे मेरी बला, बुढ़े की सनक पर मैं अपनी जान नहीं दे सकती। मैंने निर्जा मिस्र की बात अंसोनी करते हुए तीसरे अनुचेत का शेशांस पढ़ा, यदि वह इस्तरी इस से इनकार करती है, तो क्रमानुसार यह काम मैं दूसरी वध हूँ, और इसके बाद अपने तीन लड़कियों के साथ मैं सौपता हूँ, इसके लिए उस इस्तर के लिए पचीस हजर रुपए की रकम निश्चित करता हूँ, एका एक मुझे मधुरिमा मिस्र की भारी और मोटी आवाज सुनाई दी, पिता जी का आदेस वेदवाक्य है मेरे लिए, जी जी नहीं करती हैं, तो न करें, मैं उनकी इच्छा की पूर्ती करूँगी, में बैरों से खाना बनवा कर खाती हो, मैं तो अक्सर अपने घर में रसोई खुद ही बना लिया करती हूँ, जहां च्छा साथ आदमियों की रसोई बना लिया करूँगी, कुल च्छा महिने की तो बात है, और निर्जा ने मुझसे पूछा, यह तो नहीं लिखा है कि गरम पानी सहसना न किया जाए, मुझे कहना पड़ा, यह शर्त लगाना वह भूल गए, निर्जा ने ताली बजाते हुए कहा, तो फिर मुझे यह स्विकार है, अब आगे पढ़िए, मधूरीमा मिस्र अपनी जेठानी को कोई कड़ा उत्तर देना चाहती थी, लेकिन नील मनी बोल उठा ठीक है, यह अधिकार भावी जी का है, वैसे भावी जी का मधूरीमा पर आक्षे पनुचित है, मधूरीमा ने 50-50 आदमियों का भोजन अकेले अपने हाथ से बनाया है, भावी जी को अपने शब्द वापस लेने चाहिए, मैंने अपने शब्द किसी हालत में व आपश लेता हूँ, अब आप आगे पढ़िए, बात और आगे न बढ़े, मैंने वसियत पढ़ना आरम किया, अनुचेद चार इस प्रकार है, मैं चूडा मनी मिस्र अपनी पतनी जसोदा देवी से जीवन भर परिसान रहा, अत्यंत आलसी, चटोरी और लापरवाह इस्त् है, तब ही जसोदा देवी ने चिला कर का हाई राम, यह सब लिखा इस बुडवे ने, ऐसे खबोस आदमी के पल्ले में पढ़ गई, इसे नरक में जगा न मिलेगी, घरवालों को सता कर जमा जथा इकठी करता रहा, ना सो हो इसका, इसी समय लाल मनी और नील मनी ने एक अपनी माता को डाटा, अम्मा, पिता जी को गाली मत दो, हाँ, जोशी जी अपना, आप आगे पढ़िए, मैंने चोथे अनुछेत का सेशांस पढ़ा, मेरी मिर्तु के बाद इस रांड को मेरे पुत्रों पर निर्भर रहना पड़ेगा, जो अपनी जोरूओं के गुलाम ह ये मेरी पुत्र बधुएं इसे भूखो मार देंगी, और इसकी बिगडी हुई आदतों के कारण इसे भयानक कश्ट होगा, इसलिए मैं जसोदा के नाम दो लाक रुपे छोड़ता हूँ, जिसके ब्याज पर यह मजे में जिन्दा रह सकती है, मैंने चोथा अनुछेत समा जापत ही किया था कि इस्तरियों के कक्ष में एक हंगामा सा खड़ा हो गया, जसोदा देवी हाए लालमन के पिता कहकर धडाम से जमीन पर लेट गई और अन्य इस्तरियों ने उन्हें घेर लिया, दस सेकेंड बाद ही उन्होंने रोना प्रारम कर दिया, तुम तो जरक में छोड़ गए, हमें छमा करो, जो हमारे अन्जाने में हमसे अपराद हो गया है, हाई लालमन के पिता और उन्होंने अपनी छाती पीटना आरंब कर दिया, मैंने समस्त साहस बटोर कर कड़े स्वर में कहा, यह सब करना बाद में कीजिएगा, अभी तो वसीयत पुत्रियों ने उन्हें जबरदस्ती चुप कर आया, मैंने अब पाचवा अनुछेद पढ़ना आरंब किया, मैं चूडा मनी मिस्र, अपनी पुत्री सरस्वती के पती ग्यानेंद्रनात पाठक से अत्यदे खिन हूँ, एक हफता पहले मैंने यह खबर पढ़ी थी, कि ग् पाठक की और सब लोगों की निगाहें उठ गई और सहसा ग्यानेंद्रनात पाठक उठ खड़े हुए, यह बुढ़ा हमेशा का बदमिजाज और बदजबान रहा है, मरने के पहले पागल भी हो गया था, उन्होंने अपनी पतनी सरस्वती को आग्या दी, चलो, इस घर में मेरा दम घुट रहा है, एकदम चलो, सरस्वती भी उठ खड़ी हुई, लेकिन सावित्री और सौदामेनी ने सरस्वती का हाथ पकड़ लिया, पहले पूरी बात तो सुन लो, दूसरी और पूरसों ने ग्यानेंद्रनात पाठक का हाथ पकड़ कर बैठाया, नील मनी ने पूरा किया, और अगर ग्यानेंद्रनात पाठक पर इनक्वाईरी बैठ गई, तो बहुत संभव है, इसके नौकरी जाती रहे, इसे शायद सजा भी हो जाए, इस सबस में इसके पाप की कमाई भी नश्ठ हो सकती है, इसलिए मैं सरस्वती के लिए एक लाख रुपया होदा देवी ने सरस्वती के सीर पर हाथ रखते हुए कहा, कोई बात नहीं, इनकी तो आदत ही ऐसी थी, मैंने अब वस्यत का छठा अनुचेत पढ़ा, मैं चूडा मनी मिस्र, अपनी दूसरी लड़की सावित्री से हमेशा संतुष्ट रहा हूँ, अत्यंत शूशील और बिनम्र रही है या, भगवान की भी इस पर कृपा है, इसके पती जैनारायन तीवारी का उचा कारबार है, आटी के मेल, तेल की मेल, और अब वह शक्कर के मेल भी खोल रहा है, सावित्री और जैनारायन को मेरे शत सत आशिरवाद, और मैं चुप हो गया, तभी मुझे जै जैनारायन तीवारी के आवाज सुनाई दी, बसियत के अनुसार हमें कुछ मिलेगा भी या नहीं, यह तो उन्होंने नहीं लिखा है, छठा अनुचेत समाप्त हो गया, केवल आशिवाद ही दिया है उन्होंने, और अब सावित्री ने रो रो कर कहना आरंभ किया, पिता ज तीवारी ने सरस्वती को डाटा, क्यों घर का कच्चा चिठा खोल रही हो, घाटा हुआ है तो हमें कोई हराम जादा इसे घाटे को पूरा कर देगा क्या, करनल संजीवन पांडे ने कडे स्वर में कहा, तीवारी जी, गाली वाली देना हो, तो अपने मजदूरों और मातह को देना, यहां दोगे तो मुथ तोड़ दिया जाएगा, मैंने सब लोगों से हाथ जोड़कर विने पुरवक कहा, पहले वसियत समाप्त हो जाए, तब आपस में लड़िये जगडिये, काफी चाओ चाओ के बाद सब लोग शान्त हुए, मैंने जब सात्वान उच्छेत पढ़ा, मैं चूडा मनी मिस्र अपनी छोटी लड़की सौदामिनी का मोह नहीं देखना चाहता, यह मेरे नाम को कलंकित कर रही है, बाल कटे हुए अंग्रेजी में बात करती है, मुझे बताया गया है कि यह कभी-कभी सिगरेट और शराब भी पी लेती है, यदेपी मुझे कभी अपने यहां नहीं बुलाया, उसी समय मुझे सावित्री की चीक सुनाई दी, अरे उन्हें बचाओ, वह संजीवन उनकी जान ले लेगा, अब मैंने पूर्षों की गैलरी की ओर देखा, और मेरी आखों को विश्वास नहीं हुआ, करनल संजीवन पांडे, जै जै नारायन तिवारी गोंगों की आवाज कर रहे थे, ग्यानेंद्र नात पाठक और नील मनी ने बड़ी मुझिन से जै नारायन तिवारी को संजीवन पांडे के पंजे से छुडाया, मैंने कहा, आप लोगों को इस अपवित्र अवसर पर इस तरह लड़ना जगरना सोभ नहीं देता, इससे आचारे की दिवंगत आत्मा को कलेश होगा, पहले मैं पूरी वसियत पढ़लूं, तब आप आपस में एक दूसरे से निपटियेगा, अभी सात्वा अनुछिस समाप्त नहीं हुआ है, सब लोग शान्त हो गए, मैंने पढ़ना आरंब किया, लेकिन इस समय मुझे लगता है, कि मुझसे सौदामनी के प्रतियन्याय हो गया है, एक पती व्रता इस्त्री को जो करना चाहिए, वही सब वह कर रही है, और मैं संजीवन पांडे को भी दोस नहीं दे सकता, फौज में बड़ा असर है, चीन की फौज से लड़ा, पाकिस्तान की भागे से जिवित बचा हुआ है, लेकिन मिर्त्यू किछाया उसके सिर पर मंडराती ही रहती है, और इसलिए वह खुल कर मान समयद्रिया का सेवन करता है, खुले हाथ खर्च करता है, पास में पैसा नहीं, अगर वह मर जाएगा, तो सौदामनी और उसके बच्चों को बताएगी, इसलिए मैं डिड़ लाख रुपयों की विवस्था करता हूँ, जिसका ब्याज आठ परतीसत की दर से बारा हजार रुपय प्रतिवर्स यानि एक हजार रुपया महीना होगा, एका एक सौदामनी किलक उठी धन्ने हो पिता जी, तुम निश्चे स्वर्ग में जाओगे, और मैंने देखा कि संजीवन पांडे ने उठकर जैनारायन तिवारी को गले से लगाया, भाई साहब मुझे छमा कीजिएगा, आपकी ही वज़ा से उस खबीस बुढ़े से डेड़ लाख रुपय की रकम हाथ लगी, मैंने संजीवन पांडे को डाटा, तुमको शर्म नहीं आती, जो अपने पिता तुल्ले पुझे आचारे को खबीस बुढ़ा कह रहे हो, अच्छा, मैं आठवान उचेज पढ़ता हूँ, मैं चुडामनी मिस्र, अपने भतीजे जगतपती मिस्र, राज जयोतशी के कश्टों से भली भाती परिचित हूँ, इसके पा शर्म नहीं चला पा रहा है, अपने संकट मोचन के मकान का उपरी खंड मैं जगतपती मिस्र को देता हूँ, एक हजार रुपयों की रकम के साथ, जिससे यह अपना एक साइन बोर्ड बनवा ले, एक टेलिफोन लगवा ले, और अपने पेशे योग्ये पितांबर आदिव बस्तर खरिद ले, जगतपती मिस्र ने कुछ हिच की जाते हुए कहा, हमारे लिए सिर्फ इतना ही, उत्तर नील मनी ने दिया, पहले हैसियत बना लो, फिर लखनवाना, वहाँ जीवतशियों की बड़ी पूछ है, हम तुमें काफी रकम पैदा करा देंगे, मुझे डाटन मिस्र से अत्यंत संतुष्ट हूँ, हाई स्कूल पास के बाद ही राजनिती में आ गया, और राजनितिक नेताओं की चमचागिरी करके वह खाने पीने भर के लिए जटक लेता है, लेकिन उसे केवल इतने से संतोस नहीं कर लेना चाहिए, उसे स्वेम MLA या मिनिस्टर बनन चाहिए, मैं जानता हूँ कि चुनाओं लड़ने के लिए पूंजी की आविशकता है, क्योंकि एक चुनाओं में 50-60,000 रुपयों का खर्च है, मैं स्रीपति मिस्र के लिए 50,000 रुपयों की बिवस्था करता हूँ, ताकि वह अगला चुनाओं लड़ सके, अपनी मकारी, चलकपट और गुंडागर्दी के बल पर स्रीपति अपने प्रदेश का ही नहीं भारत वर्स का बहुत बढ़ानेता बन सकेगा, हर्शातीरेक से उमरते हुए, अपने आसुओं को पोंचते हुए स्रीपति ने कहा, चाचा जी, आपने मेरे चरित्र पर जो लांचन लगाया है, वह सरासर अपने भ्रम के कारण, लेकिन मैं आपके आदेशों का पालन करूंगा, मैंने अब दस्वा अनुछेत पढ़ा, मैं चूडामणी मिस्र, अपने भतीजे लोगपति मिस्र का आदर करता हुँ, बिनम्र, शिष्ट, अध्यव, शाई और पंडित, अपने अतक प अच्छा सा पुस्तकाल है, अस्थापित कर दे, इसी मकान में वह आकर रहे भी और जसोदा का भी देख भाल करे, जसोदा के मिट्यों के बाद इस मकान के नीचे के खंड का स्वामी लोगपति मिस्र होगा, अगर जसोदा लोगपति के साथ न रहना चाहे, तो वह अपने पुत्रों, पुत्रियों के साथ या कहीं दूसरी जगा रह सकती है, ऐसी हालत में जसोदा के जीवन काल में ही इस नीचे के खंड पर लोगपति का स्वामी तो हो जाएगा, पुस्तकों की जिल्दें बनवाने के लिए तथा रैक खरीदने के लिए मैं दो हजार रुपेयो की बिवस्ता करता हूँ, लोगपती ने भूमी पर अपना मस्तक नवाकर कहा, चाचा जी का आदेश शिरोधारे है, लेकिन जिल्द बंधाई और रैकों की खरीदने के लिए या रकम बहुत कम है, तभी मुझे लाल मनी की आवाज सुनाई दी, इसमें हजार दो हजार और जो लगे मुझसे ले लेना, इग्यारवान उचेद इस प्रकार था, मैं चुडामनी मिस्र, अपने सेवक बुधाई से बहुत संतुष्ठ हूँ, जो गत 20 वर्सों से मेरे अंत समय तक बड़ी लगन और बड़ी भक्ती के साथ मेरा सेवा करता रहा, भोजन या मेरे यहां क उनी बुधाई को दिये जाए, भंडार घर में जितना भी अनाज घी, चीनी है, वह सब भी बुधाई को दे दिया जाए, और मेरी ओर से सो रुपे दे कर इसे भी विदा कर दिया जाए, यदि मेरे कुटुम्ब का कोई व्यक्ती बुधाई को अपने अहां नौकर रखना चाहे तो मुझे कोई आपत्ती नहीं, जसोदा देवी ने कड़क कर बुधाई से पूछा कितना सामान है भंडार में, बुधाई ने हाथ जोड़कर कहा, एक बोरा चावल, एक बोरा गेहू, पांच किलो चीनी, एक मनगुड, एक टीन घी और दो कनस्तर सत्तु है, दाले ही थोड़ी थोड़ी हैं, जसोदा देवी ने कहा, तेरही के दीन जो भोज होगा, यह अनाज उसमें काम आएगा, बुधाई को कैसे दिया जा सकता है, मुझे बोलना पड़ा, भोज का प्रबंध लाल मनी को करना पड़ेगा, जिने इस सब के लिए पचास हजार की रकम मि बारवे अनुछेत की प्रतिक्षा में सभी लोग थे जो इस प्रकार था, मैं चूडा मनी मिस्र अपने मकान के रूप में अचल संपत्ती तथा बैंक में जमा, 11 लाख रूपए की चल संपत्ती का स्वामी हूँ, यह 11 लाख की रकम पिछले अप्रेल में मेरे नाम थी, ब् उप्या बचे उसमें से इस वसियत में निर्धारित राशियां बाट दी जाएं और जो बचे वह बराबर भागों में लाल मनी और नील मनी में बित्रित हो जाएं। जनारदन जोशी तुम्हारा उत्तरदाईत के वलिस वसियत को मेरे परिवार वालों को सुनाना होगा। इस वसियत की रजिस्ट्री हो चुकी है जो अदालत में मौजूद है तो जनारदन तुम्हें इस वसियत पर परिवार वालों के हस्ताक्षर लेकर अदालत में ततकाल जमा कर देना, जहां तक तुम्हारा संबंध है, तुम हमेशा भावनात्मक प्राणी रहे हो, तुम्हें भौतिक दर्शन पर विश्वास नहीं रहा है, न तुमने सौरल पढ़ा, न चारवा का दर्शन पढ़ा, एक मात्र विदान्त के तुम पंडित रहे हो, मुझे तुमस कभी-कभी इश्या होने लगती है, कि कितना संतोष है तुम्हें, तुम्हारे मन में कितनी शान्ती है, मैंनी संकोच कहता हूँ, कि तुम मेरे सबसे अधिक निकटस्त हो, मैं तुम्हें अंतिमुभार के रूप में, अपना परंप्रियतोता गंगाराम भेट करता हूँ, ज इसे मैंने अपने प्राणों की तरह पाला है, जब तुम अदालत से इस वसीयत को जमा करके लोटना, तब बुधही से गंगाराम को ले लेना, मैंने घड़ी देखी, दस बच जुके थे, मैं उट खड़ा हुआ, अदालत खुल गई होगी, मैं पुझ्य गुरुदेव की आग्या नुसार यह वसीयत वहां जमा करके वापस लोटता हूँ, अदालत में अधिक समय नहीं लगा, बारह बजे ही मैं लोट आया, बुधही ने तोता का पिंजरा मुझे थमा दिया, लंका से असी घाट अधिक दूर नहीं है, जहां मेरा मकान है, पिंजरा हाथ में ले इस पर सोचता मगन भाव में चल रहा था कि मुझे सुनाई पड़ा, तुम बुध्धू हो, मैं चौक पड़ा, बिलकुल साफ आवाज, और मैंने अनुभो किया कि यह आवाज दोते के पिंजरे से आई थी, इस आवाज को सुनकर मेरे विचारों ने पल्टा खाया, आचा आचारे चूडा मनी पर कुछ जुझलाहट होने लगी, इस जुझलाहट के मूड में मैं तेजी से डग बढ़ा कर चलने लगा, तभी मुझे पिंजरे से सुनाई पड़ा, मैं पंडित हूँ, बड़ी साफ आवाज, जैसे आचारे चूडा मनी स्वैम बोल रहे हूँ, तो आचारे एक मुल्यवान उपहार मुझे दे गए हैं, असी घाट सामने दिख रहा था कि मुझे फिर सुनाई पड़ा तुम बुद्धू हो, आस पास के लोग मुझे और मेरे हाथ वाले पिंजरे को देख रहे थे, और मुझे लगा कि आचारे चूडा मनी अपनी वसीयत मे मुझे खेंगा दिखा कर मेरा उपहास कर रहे हैं, मेरा अंदर वाला विदानती न जाने कहा गायब हो गया, मैं तेजी से अपनी घर की ओर न मुड़कर गंगा जी की ओर चलने लगा, तभी पिंजरे से सुनाई पड़ा मैं पंडित हूँ, सामने गंगा जी लहरा रही थी मैंने आचमन करते हुए कहा, आचारे तुम पंडित थे, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, तुमारी आत्मा को शान्ती मिले, और मैं अपने घर की ओर चलने को उद्यत ही हुआ, क्या गंगा राम बोल उठा तुम बुद्धू हो, जैसे सिर से पैर तक आग लग गई हो मेरे मैंने पिंजरे की खिड़की खोलते हुए कहा, मैं बुद्धू हूँ, यह मानने से मैं इनकार करता हूँ, हे गंगा राम, मैं तुम्हें मुक्त करता हूँ, मेरे कहने के साथ ही गंगा राम पिंजरे से उड़ गया, और मैं घाट पर खाली पिंजरा छोड़कर घर की ओर चल दिया, तो ये थी कहानी वशियत, अगली कहानी के साथ हम आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार, जैहिन, जै भारत.